हरियाणा का मुख्यमंत्री बनने के साथ ही नायब सिंह सैनी के सामने फ्लोर टेस्ट की सबसे बड़ी परीक्षा है। बुधवार 13 मार्च को उन्हें विधानसभा में बहुमत साबित करना है। आपको बता दें कि इससे एक दिन पहले ही यानी कल ही अचानक मनोहर लाल खट्टर ने सीएम के पद से इस्तीफा दे दिया था। इसके कुछ घंटों बाद ही नायब सिंह सैनी ने नए सीएम के तौर पर शपथ ले ली थी और इसी के साथ राज्य में BJP-JJP गठबंधन भी टूट गया। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि नंबर गेम में कौन कितना आगे है। इस वीडियो में हम आपको नंबर गेम का पूरा गणित समझाएंगे, पर वीडियो को आगे देखने से पहले एक अपील, ग्राउंड रिपोर्ट और बड़ी खबरों के बेहतरीन विश्लेषण के लिए Quint Hindi को फॉलो करें और Quint Hindi के मेंबर बने। मेंबर बनने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हरियाणा विधानसभा के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी डेटा के मुताबिक राज्य की 90 विधानसभा सीटों से सबसे ज्यादा विधायक बीजेपी के पास है, जबकि दूसरे नंबर पर कांग्रेस और तीसरे नंबर पर जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी है। हालांकि निर्दलीय विधायक भी राज्य में एक मजबूत कड़ी है। मौजूदा डेटा के अनुसार बीजेपी के 41, कांग्रेस के 30, जेजेपी के 10, हरियाणा लोक हित पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल के एक-एक विधायक हैं, जबकि 7 विधायक निर्दलीय है। राज्य में बहुमत का जादुई आंकड़ा 46 है। मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद सैनी ने राज्यपाल को 48 विधायकों के समर्थन वाला पत्र सौंपा था। 90 सदस्यीय विधानसभा में बीजेपी के 41 सदस्य हैं और उसे 7 में से 6 निर्दलीय विधायकों के साथ-साथ हरियाणा लोकहित पार्टी के एकमात्र विधायक गोपाल कांडा का भी समर्थन प्राप्त है और इस तरह से बीजेपी मैजिक नंबर से 2 अंक आगे दिख रही है। इसके साथ ही कहा जा सकता है कि सीएम सैनी आसानी से विधानसभा में बहुमत हासिल कर लेंगे। नायब सिंह सैनी के मुख्यमंत्री बनने पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके बताएं और देखते रहें Quint Hindi.